Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. Chhattisgarh के 12 जिला की तरफ से भर्ती के लिए नई विज्ञापन जारी की गई है। इसमें bilasapur, raigarh, jagadalpur, raipur, dhamtari, kabirdham, sarguja, sukma, rajnandgaon, bemetara, mahasamund और सूरजपुर जिला की तरफ से महिला एवं बाल विकास विभाग में भर्ती के लिए यह विज्ञापन जारी हुई है। इसमें कौन-कौन से पद हैं, कितने पद हैं, योग्यता क्या रहेगी, सैलरी और आयु सीमा क्या रहेगी और आवेदन किस प्रकार से करना है, इसकी संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर लेटेस्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली vacancy है कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला bilasapur छत्तीसगढ़ की तरफ से मिशन शक्ति अंतर्गत महिला सशक्तिकरण केंद्र के संचालन हेतु संविदा स्वीकृत पदों पर नियुक्ति हेतु यह विज्ञापन जारी की गई है। इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 7 नवंबर 2023 रखी गई है। टोटल 8 पद यहाँ पर निकाले गए हैं और यह संविदा भर्ती है। पदों का विवरण देख लेते हैं। जिला मिशन समन्वयक के लिए एक पद निकाला गया है, 31,450 का पेमेंट यहाँ पर दिया जाएगा प्रति माह। जेंडर विशेषज्ञ के लिए 2 पद निकाला गया है, 25,780 का पेमेंट दिया जाएगा। वित्तीय साक्षरता एवं समन्वय विशेषज्ञ के लिए 2 पद निकाला गया है, 20,900 का पेमेंट दिया जाएगा। कार्यालय सहायक के लिए एक पद है, 18,420 का पेमेंट दिया जाएगा। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एक पद है, 14,200 का पेमेंट दिया जाएगा। मल्टीटास्क स्टाफ के लिए एक पद है, 11,720 का पेमेंट दिया जाएगा। इस प्रकार सभी पदों को मिलाकर टोटल 8 पदों के लिए महिला एवं बाल विकास विभाग bilasapur की तरफ से ये विज्ञापन जारी हुई है। देख लेते हैं बाकी की जानकारी। क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पे दे दिया गया है। जिला मिशन समन्वयक के लिए यहाँ पर समाजशास्त्र, जीवन विज्ञान, पोषण, स्वास्थ्य प्रबंधन, समाज कार्य, ग्रामीण प्रबंधन में स्नातक डिग्री, बीए समाजशास्त्र, सामाजिक कार्य, बीएसडब्ल्यू, बीएससी क्लिनिक एवं nutrition, BSc food and nutrition, BA public health, BBA rural management, MBBS, BAMS, BHMS आदि यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी गई है। और इसके लिए अनिवार्य कौशल कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान एवं एमएस ऑफिस में कार्य करने की क्षमता मांगी गई है। और अनुभव यहाँ पर मांगा गया है संबंधित क्षेत्र का शासकीय, अर्धशासकीय, गैर शासकीय संगठन या संस्थाओं में काम करने का 3 वर्ष का अनुभव, कम से कम 3 वर्ष का महिलाओं के मुद्दों का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। वांछनीय योग्यता स्नातकोत्तर डिग्री धारा को प्राथमिकता दी जाएगी। अंग्रेजी भाषा में कंप्यूटर में कार्य करने का अनुभव वाले को यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। नेक्स्ट है जेंडर विशेषज्ञ के लिए सामाजिक कार्य, अन्य सामाजिक क्षेत्रों में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान जिसमें एम एस ऑफिस एवं कंप्यूटर टाइपिंग अनिवार्य में काम करने की क्षमता होनी चाहिए। जेंडर से संबंधित कार्य का शासकीय, अर्धशासकीय या गैर शासकीय संस्था में तीन वर्ष का अनुभव मांगा गया है। स्नातकोत्तर डिग्री धारक को प्राथमिकता और अंग्रेजी में कंप्यूटर में काम करने वाले को अनुभव वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। नेक्स्ट है वित्तीय साक्षरता एवं समन्वय विशेषज्ञ के लिए अर्थशास्त्र, बैंकिंग, अन्य सामान्य कार्य में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान, एमएस ऑफिस, कंप्यूटर टाइपिंग अनिवार्य में क्षमता यहाँ पर मांगी गई है। वित्तीय साक्षरता, वित्तीय समावेशन से संबंधित कार्यों का शासकीय या अर्धशासकीय या गैर शासकीय संगठन में तीन साल का अनुभव और यहाँ पर स्नातकोत्तर अंग्रेजी भाषा में कंप्यूटर में कार्य करने वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। नेक्स्ट है कार्यालय सहायक के लिए लेखा या अन्य क्षेत्र में स्नातक डिप्लोमा जिसमें लेखा एक विषय के रूप में सम्मिलित हो, कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान, एमएस ऑफिस एवं कंप्यूटर टाइपिंग में गति, कंप्यूटर टाइपिंग में कार्य करने की क्षमता, लेखा से संबंधित कार्यों का शासकीय या अर्धशासकीय या गैर शासकीय संगठन में तीन वर्ष का अनुभव और अंग्रेजी भाषा में कंप्यूटर में कार्य करने का अनुभव मांगा गया है। नेक्स्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए स्नातक उपाधि के साथ में कंप्यूटर कार्य, आईटी अन्य क्षेत्र में यहाँ पर ज्ञान मांगा गया है। कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान जिसमें एमएस ऑफिस एवं कंप्यूटर टाइपिंग अनिवार्य रूप से यहाँ पर मांगा गया है। डाटा प्रबंधन, प्रोसेस, डॉक्यूमेंट एवं वेब बेस्ड रिपोर्टिंग फॉर्मेट में कार्य करने का शासकीय या अर्धशासकीय या गैर शासकीय संगठन में तीन साल का अनुभव मांगा गया है। अंग्रेजी भाषा में कंप्यूटर में कार्य करने वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। नेक्स्ट है मल्टीटास्क स्टाफ, इसमें किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी शासकीय, अर्धशासकीय या गैर शासकीय संगठन या संस्था में दो साल का अनुभव, वृत्त साफ सफाई आदि का अनुभव वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके लिए आयु सीमा की गणना एक जनवरी 2023 की स्थिति में की जाएगी। न्यूनतम आयु 21 वर्ष और अधिकतम आयु 45 वर्ष रखी गई है। आयु या जन्म के सत्यापन के लिए आठवीं या दसवीं की अंक सूची जिसमें जन्म तिथि अंकित हो उसी के आधार पर किया जाएगा। सत्यापन के लिए दस्तावेज को यहाँ पर स्वप्रमाणित प्रति संलग्न करना अनिवार्य है। जिला मिशन समन्वयक तथा जेंडर विशेषज्ञ, अनुसंधान एवं प्रशिक्षण विशेषज्ञ तथा वित्तीय साक्षरता एवं समन्वय विशेषज्ञ पद हेतु छत्तीसगढ़ राज्य का निवासी होना अनिवार्य नहीं है, किंतु छत्तीसगढ़ राज्य के निवासियों के आवेदन करने पर उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। इस हेतु मेरिट निर्धारण के अंकीय प्रणाली में छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासियों को इन पद हेतु दो अंक बोनस दिया जाएगा। शेष पदों पर अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना अनिवार्य है, जिसके लिए निवासी प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा। जाति प्रमाण पत्र भी यहाँ पर संलग्न करना होगा।
आवेदन पत्र दिए गए प्रारूप में ही जमा करना होगा। आवेदन पत्र के साथ में वांछित प्रमाण पत्र एवं अंक सूची व अन्य दस्तावेज स्वप्रमाणित करके लगाना अनिवार्य होगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपको संलग्न करना अनिवार्य होगा। प्रत्येक पद के लिए यहाँ पर अलग अलग आवेदन करना होगा। लिफाफे के ऊपर एवं आवेदन पत्र में पद का नाम जिसके लिए आवेदन किया जा रहा है स्पष्ट रूप से उल्लेख होना चाहिए, अन्यथा आवेदन को निरस्त कर दिया जाएगा। लिफाफे के ऊपर व आवेदन पत्र में प्रेषक का नाम एवं पत्र व्यवहार का पूरा पता, ईमेल आईडी व मोबाइल नंबर सहित आवश्यक रूप से लिखना होगा। इसके लिए मेरिट तैयार करते हुए वॉक इन इंटरव्यू कौशल परीक्षा का आयोजन भी किया जाएगा। आवेदन पत्र पंजीकृत डाक, स्पीड पोस्ट या कोरियर के माध्यम से ही निर्धारित तिथि तक स्वीकार किए जाएंगे। कौशल परीक्षा वॉक इन इंटरव्यू में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार का यात्रा भत्ता देय नहीं होगा। नियुक्ति की अवधि यहाँ पर दो वर्ष रखी गई है। आवश्यकता पड़ने पर अवधि को बढ़ाई भी जा सकती है। पूर्ण रूप से अस्थायी संविदा भर्ती है। और इसी पीडीएफ के लास्ट में इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप भी दिया गया है। यहाँ पर अपना पासपोर्ट साइज फोटो लगाना है, जिस पर आपको अपना सिग्नेचर भी करना होगा। और यहाँ पर आवेदित पद या संस्था का नाम, आवेदक का नाम और पिता का नाम, अपना स्थायी पता, date of birth, category, qualification detail यहाँ पर डाल देना है। अन्य कोई विवरण है तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। एक्सपीरियंस का डिटेल आपको यहाँ पर दे देना है और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपको संलग्न करना होगा। और एप्लीकेशन के साथ में दसवीं, बारहवीं, स्नातक और व्यावसायिक पाठ्यक्रम का प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, स्नातकोत्तर है तो स्नातकोत्तर भी आपको लगाना होगा। और विज्ञापन अनुसार निर्धारित अवधि का अनुभव प्रमाण पत्र, पहचान, आधार कार्ड और वोटर आईडी कोई भी आप लगा सकते हैं। साथ में एक लिफाफा जिसमें स्वयं का पता लिखा दस रुपये का डाक टिकट लगा हो, इन सबको आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में संलग्न करना अनिवार्य है। और आप जितने भी डॉक्यूमेंट संलग्न करें सबकी सूची यहाँ पर लगा देनी है। आवेदक का हस्ताक्षर और नाम लिख देना है। लास्ट में घोषणा पत्र दिया है, यहाँ पर स्थान और दिनांक लिखना है और यहाँ पर अपना सिग्नेचर और नाम आपको लिख देना है। इस प्रकार से इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप रखा गया है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने की लास्ट डेट सात नवंबर 2023 रखी गई है। स्पीड पोस्ट, पंजीकृत डाक या कोरियर के माध्यम से अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले ये पूरा पीडीएफ अच्छे से रीड कर लीजिएगा, इसके बाद ही इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, जहां से आप ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के लास्ट में एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप है, जिसे प्रिंट निकाल कर आप फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट vacancy है raigarh जिला की तरफ से जारी किया गया है। इसमें भी महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से समान पदों पर भर्ती के लिए ही विज्ञापन जारी किया गया है और इसमें भी अप्लाई करने की लास्ट डेट सात नवंबर रखी गई है। पद वही रहेंगे और उनकी संख्या भी यहाँ पर सभी जिले में आठ पद के लिए समान पदों पर विज्ञापन जारी हुआ है। पेमेंट भी यहाँ पर वही रहेगा। आयु सीमा और बाकी की जानकारी भी पूर्व में जैसे बताया गया है उसी प्रकार से रहेगा।
नेक्स्ट विज्ञापन है महिला एवं बाल विकास विभाग जगदलपुर जिला बस्तर की तरफ से जारी किया गया है। इसमें भी समान पदों पर भर्ती निकाले गए हैं और इन सब की क्वालिफिकेशन पूर्व में बताया गया है उसी के अनुसार ही रहेगी और इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 30 अक्टूबर 2023 रखी गई है। नेक्स्ट vacancy है महिला एवं बाल विकास विभाग रायपुर जिला की तरफ से जारी किया गया है और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 27 अक्टूबर 2023 रखी गई है। नेक्स्ट विज्ञापन है महिला एवं बाल विकास विभाग जिला dhamtari की तरफ से जारी किया गया है और इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 26 अक्टूबर 2023 रखी गई है। पदों की संख्या, पदों का नाम, पेमेंट, आयु और क्वालिफिकेशन पूर्ववत जैसा बताया गया है उसी प्रकार से रहेगा। नेक्स्ट विज्ञापन है महिला एवं बाल विकास जिला kabirdham और यहाँ पर kabirdham में अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखी गई है 25 अक्टूबर शाम साढ़े पाँच बजे तक यहाँ पर अप्लाई आप कर सकते हैं। इसकी भी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। kabirdham जिला में भी समान पद निकाले गए हैं और उनकी क्वालिफिकेशन भी पूर्ववत ही रहेगी। आयु सीमा भी आपको बताया गया है उसी प्रकार से रहेगा, 21 से 35 वर्ष और अधिकतम 45 वर्ष। क्वालिफिकेशन भी पूरी समान यहाँ पर रखी गई है, जिस प्रकार आपको पहले बताया गया है उसी प्रकार से रहेगा। सभी जिले में यहाँ पर समान पद समान संख्या में निकाले गए हैं। सभी की क्वालिफिकेशन भी समान रखी गई है, केवल अप्लाई करने की अंतिम तिथि यहाँ पर अलग-अलग रखा गया है। नेक्स्ट विज्ञापन है महिला एवं बाल विकास जिला सरगुजा की तरफ से। सरगुजा में अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पर 25 अक्टूबर 2023 रखी गई है। इसमें भी यहाँ पर 8 पद निकाले गए हैं, पदों की संख्या वही रहेगी और पदों का नाम भी पूर्ववत रहेगा। नेक्स्ट vacancy है यहाँ पर जिला sukma की तरफ से जारी किया गया है। इसमें भी 8 पद निकाले गए हैं और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 25 अक्टूबर 2023 शाम 5 बजे तक से रखी गई है और यह भी sanvida bharti है। नेक्स्ट vacancy है जिला rajnandgaon की तरफ से और rajnandgaon में अप्लाई करने की लास्ट डेट 20 अक्टूबर 2023 रखी गई है। बाकी की जानकारी पूर्ववत ही रहेगी। नेक्स्ट vacancy bemetara जिला की तरफ से जारी किया गया है। इसमें भी 8 पद निकाले गए हैं। इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 20 अक्टूबर 2023 रखी गई है। पदों की संख्या, पदों का नाम, क्वालिफिकेशन, आयु सीमा, सैलरी सभी समान रहेगी। इसकी भी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दी गई है, जहां से नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट vacancy है महिला एवं बाल विकास विभाग जिला mahasamund की तरफ से और इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 18 अक्टूबर 2023 रखी गई है। कार्यालय का नाम बता दिया गया है, कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग mahasamund में आपको अपना आवेदन पंजीकृत डाक के माध्यम से भेजना होगा। पदों की संख्या, पदों का नाम और सैलरी समान रहेगी। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, जहां से पीडीएफ डाउनलोड करके आप रीड कर सकते हैं। पीडीएफ के लास्ट में एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप मिल जाएगा, जिसे प्रिंट निकाल कर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट vacancy है महिला एवं बाल विकास विभाग जिला सूरजपुर की तरफ से। इसमें भी यहाँ पर आठ पद निकाले गए हैं। पदों का नाम, पदों की संख्या समान रहेगी, सैलरी भी समान रहेगी। अप्लाई करने की लास्ट डेट इसके लिए 18 अक्टूबर 2023 रखी गई है। यह भी संविदा भर्ती है। आयु सीमा और बाकी के नियम एवं शर्तें पूर्ववत ही रहेंगे। इसकी भी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, जहां से ये पीडीएफ डाउनलोड करके आप ये पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं। टोटल 12 जिले की तरफ से यहाँ पर महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से vacancy जारी की गई है। सभी की ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक जिलेवार इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दी गई है, जहां से आप किसी भी जिला की ये vacancy की पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। पीडीएफ के लास्ट में ही एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप मिल जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर एप्लीकेशन का पीडीएफ अलग से उपलब्ध है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन का प्रारूप को प्रिंट निकाल कर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन के साथ में सभी क्वालिफिकेशन डिटेल, एक्सपीरियंस और जितने भी सर्टिफिकेट हैं सभी की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको लगाना होगा, फोटो लगाना होगा और एक एक्स्ट्रा लिफाफा भी आपको लगाना होगा। और इन सबको लिफाफे में भरकर आपको मंगाए गए पते पर जिस डेट पर बोला गया है उस डेट के पहले आपको पंजीकृत डाक के स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन भेज देना होगा। सभी जिले में अप्लाई करने की लास्ट डेट आपको बता दी गई है। सभी जिले की लास्ट डेट यहाँ पर अलग-अलग रखी गई है। पदों की संख्या, पद का नाम और शैक्षणिक योग्यता, आयु सीमा और अन्य नियम एवं शर्तें सभी जिला के लिए समान रहेगा, जिसे आप पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। सावधानीपूर्वक पीडीएफ को पढ़ने के बाद ही इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। तो इस प्रकार महिला एवं बाल विकास विभाग के टोटल 12 जिले की vacancy को मिलाकर छियानवे पदों के लिए यहाँ पर ये पद निकाले गए हैं। आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर से कर लीजिएगा। छत्तीसगढ़ में अन्य जिले की तरफ से अलग-अलग विभागों की तरफ से और भी भर्ती विज्ञापन जारी की गई है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रिसेंट Uploaded Videos की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से भी आप मेरे पिछले वीडियोस वॉच कर सकते हैं। अगर आप उन पदों के लिए भी एलिजिबल होंगे तो अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।